जदों दशमेश पाशा ने खाल सा वहीर समेथ अनंदपूर सहब छड़्या ता ओना कोल ना दे बराबर समान सी। फिर जन्दे जन्दे गुरू सहब ने लखा करोडा दे खाल से दे खजाने नू आखिर किते टकाने लाया के दुश्मन फौज दे हाथ एक सिक्का तक नी आज गया बाज गया जिगर्दे टोटे सहब जादे शहीद हो गए जान तो प्यारे सिंग शहीद हो गए प्रिवार्दा विशोडा हो गया अनंदपूर सहब छड़ना पैगया सब कुछ चले जान तो बाद भी अंत समय तक गुरू सहब ने अपने कोल संभाल के रखी नाल गुरू सहब जी दे अनंदपूर सहब छड़न तो लेके साका सरहंद तक मोटे मोटे सारे इतहास्त हुना पा सब जानू हो चुके हैं पर किला खाली करन तो पहले कुछ गंटे ओस अनंदा दी नगरी विच की कुछ वाप्रया एदी गल बहुत कट किती जांदी है सो एक वर फेरा जापां एक अनशुते विशे नू डुगाई नाल फिरोलन दी कोशिश करांगे विसागात करन वाले गंगू बरे ता पा फिल्म विच बेख लया पर आज जानांगे एक होर गदार बरे जो गुरू सहब दे ही प्रवार दा मेंबर सी पर उनना दे अननदपूर सहब चड़न मगरो पहाड़ी राजयानल हत्म लाके अननदपूर सहब दा मालक बन बैठा ते उते गड़ी लाके अपने आपनों सिखांदा ग्यार्मा गुरू अकवोन लग पया एतों तक के ओधी हाजरी परली उते सिखांदी पीडवी जुटनी शुरू हो गई जानांगे सब कुछ इस वीडियो विच पर अग्गे वदन तो पहला से किता आसनल जोडे शांदार वीडियोज वेखन लई सक्सेसदारा चैनल सस्क्राइब करके बैल आइकोन प्रेस कर देखांदा जोड़ो सत महीं नया दे जबरदस्त के रेतो बाद अनंदपूर सहीब छड़न दा फैसला ले आ गया जी आपा इसनू चमकौर दे दस लगदे के रेनल कन्फ्यूज ना करिये अनंदपूर सहीब नो केरा पोनवाली चार सुब्यां दी औरंग जेब दी फोज भाई दर दे राजियां दी ते रंगड़ां दी कुल फोज दी गिन्ती किन्नी सी इसना जिकर सन्नू किसे वी तहासिक स्रोत विच नहीं मिलदा पर तवारीख गुरु खालसा विच ग्यानी ज्यान सेंग जी लख दे हन के जे मोटा मोटा वी हिसाब लाईये तां केरा पोनवाली फोज दी गिन्ती ऐनी सी के जे केरेदा हर सिपाही एक एक मुठ मिट्टी दी परकेवी अनंदपूर सहेब वल सिटे तां सारे अनंदपूर सहेब नू सने किलिया मिट्टी विच दब्या जा सकदा सी किले दे अंदर दे हलात हद तो वद बत्तर हो चुके सन सिंगा ने कई-कई महिन्यातों अन्दा एकवी धाना मुँच नी सी पाके विख्या सिंगा दे कोडे पोखनाल मर रहे सन असाम दे राजे रतन राए ने गुरू सहेब जी नू एक परसादी हथी पेड़ कीता सी इस हथी दी खासियत एसी के दे सुन्ट तो लेके पूछ दे सिरे तक सारे स्रीर ते एक चिट्टी तारी सी ते ओस में एद्दान दे बेश कीमती हथी पूरी दुनिया विच कोई दो-चार ही सन ओ परसादी हथी वी पोखनाल तडफदा होया मर गया सी जदों किला छड़न दा फैसला लिया गया तक गुरू सहेब जी ने तुर्क फोजानू सुनेहा पिजवाया ते उन्ना ने हथो हथ कीर्थपुर सहेब वाले पस्यों फोजानू हटा के जान दा राबना दिता आखर पिछले सत महीन यातों ओ इससे पल दी उडिक कर ले सन हुन देन दे आखरी कुछ कंटे ही बचे सन अज सूरज वी डुबबनू काडा पेंदा जापदा सी किले दे अंदर हिसाब लाया जा रहा सी के की कुछ नाल लजाया जा सकदा है ते बाक्की दे समान दा की करना है शिरी अनंदपर सहेब गुरू दी नगरी वेच तन दौलत दा कोई काटा नहीं सी खाल से दे खजानेच सुनने चंदी हीरे मुत्ती अपार तन जुड़या प्यासी पर गुरू सहेब जी नाल कट तो कट समान लजाना चोंदे सन क्योंकि ओ जान दे सन के तुरकन अपनी उकात वखा के वहीर ते हमला जरूर करन गे ते उनना नाल खंडा खड़कों देया ओ समय आर पार दी लडाई विच हीरे मुतिया ने नहीं सरबलो दे शस्त्रा ने काम मौना सी इस लई फिर ना मतर जासमान मोटे मोटे तोर ते बस कले शस्त्रा नाल ही अनंदपुर सहब छड़न दा फैंसला ले आ गया पर खालसे दा ओ अथाख जाना ओ दुश्मन लई एवे नहीं सी छड़िया जा सकता इतहासिक सरोता विच जिकर मिलता है कि खालसे ने ओ लखा करोडा दा अथाख जाना ओ सरात द्रिया विच रोड दिता ए सब बेके मादा गुजर कोर जी गुरु सहीब कोल पहुंचे ते अर्ज कीता के गुरु सहीब द्रियाच वह ओंदी था क्योंना एक जाना अपने सिंगा मिची वंड दिता जावे तद गुरु सहीब जी फ्रमाए के ए सिंग पिछले साथ अठ महिन्या तो पुखेत आये कश्ट सेंदे होए मेरे नाल डट के खड़े हन दुनिया दा सारत अंदोलत वी एक पासे कठा कर दिता जावे तावी इनन दे समर्पन दा इनन दे प्यार दा मुल नी मोड़या जा सकदा ते मैं चंद सुनने दे सिक्केते गैने देके इनन सिंगा दे समर्पन दे मियार नू नीवा नी करना चोंदा ते जोग जाना उस काली राद दी पेट चड़या ओदे विच कल्ला सुनना चंदी हीरे मोती नहीं सन उस राद खाल से नू अपने हथी अपना कुछ अजेहा वी बरबाद करना पया जीदा मुल सुनने चंदी विच मिथ्या ही नी जा सकदा शिरगुर गोबिन सेंग जी दे दरबार विच कुल भुमंजा कवी बैठ दे सन जीना दियां कई साला दियां चोंड मिया इतहासिक लिखता नू कठा करके एक वड़ा इतहासिक गरंथ त्यार कीता गया सी नो मन यानिके 360 किलो वजनी इस गरंथ दा नाम सी विद्यातर गरंथ अनंदपुर सेब चड़न तो पहला इस गरंथ चोंग कुझ चोंड मिया लिखता बाके सारे जे सारे इस विशाल गरंथ नू अगन पेट कर दिता गया एक हालसा पंथनू लगण वाला ओकाटा से जीदी प्रपाई अज तक नी हो सकी जे अजो सारियां लिखतां सडे कोल हुंदियां ता इतहासिते पतानी किनने जेह शूते पक हन जीना बारे अज तकसी नई जान दे ओ सब सडे समने हुंदे एक एक शलोक करके लगपग 20 सालांच हत्ती त्यार कीता गया विद्यातर करंथ अखाने सामने ही मिन्टा सकिंटां विच अगनिया लप्टा निगल गिया इसतों लावा काबूलते टाकादे सिखाने समय समय दे गुरू सहीब जीनू कई बेश कीमती तंबू शतर चाननिया पेट कीतियां सन ओना सबनू भी अगन पेट कर दिता ते ओना चंद कंटिया ने गुरू करदा एना कुष खोल या के दसदे दसदे दिलनू होल पेंदे हन अनांदपुर सहीब नगर विच कुल चार किले सन मन्या जान्दा है के गुरू सहीब दे हुकम ते उनना कुछ की कंटियां दे विच सिंगा ने अपने हती त्यार कितियां लग पग स्ताई अठाई दे क्रीब तोपा आप ही गर्क कर दितियां उनना नू एस कदर नकारा बना दिता के ओं मुड़ चलन जोग नहीं रहियां इनना चों कुछ मुख तोपां दे नाम जो इतहास विच मिल दे हन जिमें के नेंगण, बागण, ते सतु जीत मैं विडियो दे शुरुवात विच जिकर कीता सी के गुरू सहीब ने अनन्दा दी नगरी छड़ी तखत गया, राज गया, बाज गया, पिता शहीद, पुत्तर शहीद, जान तो प्यारे सिंग शहीद आपना सब कुछ गवा लेया पर औरंग जेब दी एक कीमती चीज, उनना ने अन्त समय तक संभाल के अपने कोल रखी इनना सारे वरतारयां दे हो जानतो बाद, जदो पाई देशा सिंग देच बारेच बैठके गुर्गोबिन पाश्चा, औरंग जेब दे नाम जफर नामा लिख देहन, ओदेच जिकर मिलदा है तुर्क करा बबायत, बकॉले कुरां, बलिस दे शुमारा, रसानन हमा यानि के ओरंग जेब तु खुदा दिया चूठिया किसमा खा के, अपने दस्तकत करके जड़ी कुरां शिरीफ मैनू अनंदपुर सहब पेजी सी, ओमें अज तक संभाल के अपने कोल रखी है जे विखना चोंदा है, तब बेशक मुलाकात कर ले गुर्गोबिन पाशा ने अंत समय तक ओरंग जेब दी ओ कुरां ऐसली संभाल के रखी सी, क्योंकि ओ एना सारे वर्तार्यां दी ओरंग जेब दे फरेबां दी पोल खोल दा, सिक इताहास देक बोती महत पूरण दस्तावेच सी दिन दा आखरी पैर सी खाल से दे जनम पूमीनू अलविदा कैन तो पहला, गुरु सहिब अनांधपुर्दियां गलियां जे आखरी वार विचरन लई निकल दे हन आज अनांधपुर्दी हवा विच एक आड़ी ही विराग सी इंज जाब दासी जिवे नगर्दी एक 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 विचोड़े दे गम विच रो रही होवे विचर दे होए गुरु सहिब पॉंच दे हन सीस गंज साहिब जिथे उनना दे पिता नोवे पाशा शिर्गुर्द तेग बादर जीदे सीस दा अंतम संसकार कीता गया सी उते अरदासा सोद जान दी इजाज़त लेंतोबाद गुरु सहिब उते रेनवालेक उदासी सादू गुरुबक्ष दास जी दी उते डूटी लोंदे हन के सब दे जान बाद गुरुबक्ष दास नहीं उस पुवित्र स्थान दी सारसंबाल सफाई ते उते जोत जगदी रखन दी सेवा करनी है फेर आया ओसमा जो दो दुश्मेश पाशे शिर्गुर गोबिन सिंग जी अपने प्रवार ते सिंगा समेथ अनंदपुर सहब दा किला छट दे हन ते एक किला को यह में कठे चोंडबना के नहीं सी छट दिता गया एक पासे सी लखा गिंती दी मुगल ते पहाडी राजया हो पाए नहीं ता लखा दी फोज दा मकाबला चार पंसो दे नाल जी दे चो काफी गिंती ता एहो जी आम संगत दी सी जीना नू सही टंगना लड़ना भी नई सियों दा चमकोर दी गड़ी ते सरहंद दिया निया तक ता गल पहुंचनी ही नई सी सारे दे सारे सेंग ते गुर परवार इते सरसा दे कंडे ते ही शहीद कर दित्ता जाना सी ऐसे लही अज भी दुनिया पर दे इतहास कर मन दे हन के जे अपा गुर्गोविन सेंग जी दे रुषानी पक नू नजर अन्दाजवी कर दिये तामी उनना दिया जंगी नीतियां दे अधार ते लुट्टी दे जरनेलां विच छुंदी है आकर की सन सरसा देकंडे हो ये जंग विच गुरु सहब दियां जंगी नीतियां इना सबते से डिटेल विच एक वीडियो अल्रेडी बनाया होया है डिस्क्रिप्शन ते वीडियो दे एंड विच तो अनुस दा लिंक मिल जाओ ज सिंगां दे कर बाग विच चे सब कुछ उजार दिता गया एथो तक के कंदां दे लगे कीमती पथर किलें दे द्रवाजे खिड़कियां ते चंदन दे द्रक्त तक सब कुछ लुट ले आ गया लुट पाड़ तो अलावा तुरकन फोस दा मेन मकसद एवी सी के जे गुरु मुड़के थे वसना चावे तां एस शेयर नो एना ब्रबाद कर दिये के रहन जोगा बचे ही ना एतां ओक आरस्तानिया संद जो वैरियां ने कितियां हुण कल कर दे हैं ओस विसा का दी जो उनना ने किता जिना नू गुरु पाच्छा अपना रिष्टेदार अपना प्र गुरु शिर्गुर तेग बादर जी दे दूरों नेडेओं किसे प्रादे पोत्रे सन क्योंके हुण इत्थे सब कुछ उजडग्या सी ते इत्थे रहना खत्रें तो खाली भी नहीं सी सो गुरु सहिप जी ने इनना दोवा नू अपना एक हुकम नामा दे के सिर मौर दे राजे कोल पे जिया ओस हुकम नामेच लिख्या सी के तुर्का नाल साधी अनबन हुन बहुत वत चुकी है असी अनंतपुर छड़के जा रहे हैं सो मेरे इन दोवें पुत्रानों गुजारे दे लई एक पेंड़ दी जगीर दे दिती जावे ते राजे ने गुरु सहिप नाल रलके चमकोर दी गड़ी अनंदपुर सहीब सरसेदे कंडे कोई मोका नी चड़िया गुरु सहीब नाल वेर्क मोंदा ते इस गुलाब राए ने की कीता गुरु गोविंद पास्षादे जोती जोत समोंदे सिर्फ तेनक साल बाद ही इस नीच एहसान फरामोश ने उस केसरी चंदनल जाके हथ मिला लेया ते केसरी चंदता पहला इस सिखां विच पाड़ पाके तबाशा वेखना चोंदा सी सो उसने अद्धे पचदे पैसेयां विची अनंदपुर सहीब दी सठ किले जमीन गुलाब राए दे नाम कर दिती ते क्योंके गुलाब राए सोटी खांदान चोंही सी ओ अपने आपनों सिखांदा ग्यारवा गुरु अखवा के अनंदपुर सहीब गद्धी लाके बैठन लग पया दश्मेश पाशा दी नकल कर दिया उसने कलगी लोना ते तीर्क मानते शस्तर सजोना शुरू करता ते ओ बिल्कुल दश्मेश पाशा वर प्वित्रस्थान सीस गंज सहीब नूही जाके मल लिया उदासी सादू गुर्बक्ष जी जीना दी उत्ते सेवा संबाल दी डूटी लाए गई सी इस प्वित्रस्थान दी भीद भी हुंदी वेक के उन्हा ने गुलाब राई नू बड़ा रोक्या के ओए पाप ना कमाव किया जन्दा है के कुजिक समय बाद एहो जा पानावा प्रया के गुलाब राई दे पुत्तर दे नूहां एक के करके काल दी गोद च समोन लगपे केंदे हनके अपने पुत्तर दी लाश विखना किसे दुन्यावी मनुखलई दुनिया दा सब तो दर्दनाक मंजर हुंदा है ते एक दो बाद एक मर्दे अपने पुत्तर नोहां दिया लाशां वेख के गुलाब राई दी हालत पागला वरगी हो गई त्यों अनंदपुर सहब छड के कीर्थपुर सहब दे नेड़े तेड़े आके किते रहन लग पया जित्ते एसे तरह ही गोड़े कड़ी इसने ह है उस दी मौत होई सो इनना सभी तहासिक जानकारियां दे नाल आप आज दे इस वीडियो दी समापती कर दे हां जे हो सके ता वीडियो नो लाइक करके अगे वत तो वत शेयर जुरूर करना चैनल नो सस्क्राइब ता तुसी कारी दिता होना सिक्ष ही दी हफते ते डे बा बाहि गुर्जी की फत्र